हेलो दोस्तों, S.k electronics_work में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों ये वी यू की मेरे पास smart LED TV repair होने के लिए आया है। कस्टमर कहना ये है इसमें अंदर पीछे से चमक तो आ रही है पर लेकिन जो पिक्चर आती है वो नहीं आ रही है, यानी कि आवाज़ इसमें आ रही है। कहना मतलब ये है इसमें आवाज़ आ रही है पर इसमें कुछ दिख नहीं रहा है, पर लेकिन जैसे ही हम इसमें लाइट तो दिख रही है, इसका मतलब हमारी लैंग्वेज में समझा जाए तो इसकी backlight तो ठीक है लेकिन पैनल में पिक्चर ग्राफिक वगैरह नहीं बन रहे हैं। तो उसका रीज़न क्या है देखेंगे। सबसे पहले आपको मैं चला कर दिखाना चाहता हूँ। यहाँ मेन पावर लगाई मैंने इसकी, मेन कॉर्ड जो है, ठीक है। उसके बाद में इसको ऑन करते हैं। ऑन करने के लिए इसमें नीचे बटन दिया गया है जिससे left right up down volume वगैरह पावर सब कुछ उससे आ जाता है, एक ही बटन जो होता है गोल वाला, ठीक है। इससे हम इसको ऑन करते हैं, पावर ऑन। तो देखेंगे फिर प्रॉब्लम क्या है आपके सामने। देखिए गाइस backlight आ गई आपके सामने, देखिए मैंने backlight जल चुकी है। इस तरह से जैसे आप नखून मारो, हल्का सा हाथ मारो तो आपको कुछ लाइट लाइट सी फील होगी। तो गाइस इसका साफ साफ मतलब है हमारे कंडीशन, मतलब हमारे इलेक्ट्रॉनिक्स में इसको कहेंगे कि backlight तो ओके है पर इसके ग्राफिक नहीं बनने हैं, वो तो आपको दिख भी रहा होगा। अभी इसमें backlight आई चली गई, पर इसमें कोई भी इसमें ना इसका लोगो ना कुछ smart वगैरह ना ही लिखा हुआ है इसमें, यानी जैसे ऑन होने पे इसमें वी यू या जो भी इसका लोगो है वो आना चाहिए था, वो इसमें ऐसा कुछ भी नहीं है। तो देखेंगे इसको खोल के प्रॉब्लम इसमें क्या है क्या नहीं। गाइस दोस्तों एक बार वीडियो को लास्ट तक देखना, अच्छे समझना चाहते हो, LED TV का काम सीखना चाहते हो, ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम नहीं आती है ऐसी प्रॉब्लम में, छोटी मोटी प्रॉब्लम आती हैं, ज़्यादा ज़्यादा बड़ी बड़ी प्रॉब्लम बन जाती हैं। वो चीज़ सभी चीज़ डिटेल में बात करेंगे। सबसे पहले क्या चीज़ चेक करना चाहिए, सबसे लास्ट में क्या चीज़ चेक करना चाहिए, ठीक है दोस्तों। एक बार वीडियो को लास्ट तक देना, वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर जरूर कर देना गाइस, ठीक है। अब मेन चीज़ आता है गाइस, जब आप LED TV कोई भी रिपेयर कर रहे हो बीस बाईस इंची से ऊपर का, तो उसके लिए एक अलग से ब्रांच या मतलब फ्लैट वाली जो हमारी वो होती है मेज होती है, उस पर ही रख के करें। और LED TV के नीचे कोई भी पिन पेच वगैरह इत्यादि ना हो, उससे क्या हो सकता है आपका पैनल वगैरह टूटने का, ब्रोकन होने का खतरा बन सकता है, वो आपके लिए काफ़ी डेंजर साबित हो सकता है। इसलिए जब भी आप चीज़ को बिल्कुल प्लान सिरे पे, मतलब बिल्कुल हिस्से बिल्कुल बेहतरीन वाले फ्लैट एरिया पर, मतलब तरीका बिल्कुल सही होना चाहिए इसे रिपेयर करने, ऐसे नहीं ऊंचे नीचे पे आप इसे ठीक कर रहे हो, बहुत ही सावधानी से करना है, क्योंकि गाइस एक छोटी सी प्रॉब्लम ही आपका पैनल बिल्कुल ख़राब कर सकती है, ठीक है। तो अब हम इसे यहीं पे आराम से धीरे धीरे खोलेंगे। एक एक और पेच है इसमें, वो और पेच लगा उसे खोल लेते हैं। पेच हमने इसके खोल दिए हैं सारे कभी करीब करीब, क्योंकि इसमें ज़्यादा पेच नहीं है, ठीक है। जब भी पेच खोलने के बाद इसके पेच बिल्कुल अलग रख दें, क्योंकि पैनल के नीचे एक पेच वगैरह नहीं आना चाहिए, फिर से बता रहा हूँ, क्योंकि गाइस थोड़ा सा इसमें वो आपने लापरवाही बरती तो आपका पैनल ख़राब हो सकता है। और ये जो बैक पैनल है इसे हल्का हल्का सा धीरे धीरे उठाने की कोशिश करें, क्योंकि इसमें गाइस कोई अपना का चिप लेवल कार्ड भी लगा सकता है या स्पीकर वगैरह लगे हो सकते हैं। गाइस देखिए इसमें स्पीकर नहीं है, इसके फ्रेम में ही सेट है ऑलरेडी, ठीक है। तो हम इसे आउट, इसका जो बैक कवर अलग रख देना है। सबसे पहले ऐसी कंडीशन में गाइस हमें L V D S cable check करना होता है। एल वी डी एस फित्ता जो लगा है इसमें ये वाला कलर, तो इसके लिए एक यहाँ पे पिन होती है, इसको ऊपर की तरफ उठा के ये बाहर निकल जाता है। अब मैं कैमरे को पास ला कर दिखाता हूँ आपको, जो आपको बहुत ही अच्छे समझ में आ जाएगा। तो ये गाइस हमने बाहर निकाल लिया है, बहुत सिंपली है ये। जब आप शायद आपने निकाला भी होगा ये जो केबल है, तो क्या होता है ये मेन मदरबोर्ड जो होता है और जो हमारा डिस्प्ले का जो पैनल होता है, तो उससे ये यहाँ पे कनेक्शन देता है। मतलब इसमें वोल्टेज वगैरह आती है, कलर की वोल्टेज आती है। जैसे हमारे एक कलर TV होता है उसमें आर जी बी के वोल्टेज आते हैं, एक सौ अस्सी वोल्टेज वगैरह जाते हैं। तो ऐसे इसमें बारह वोल्ट या पाँच वोल्ट ऑपरेटिंग के लिए और बाकी कलर के लिए सभी वोल्टेज वगैरह जाते हैं, ठीक है। इस इस फित्ते को सबसे पहले करना क्या होता है, हमें हल्के से बारीक ब्लेड से सफ़ा करना होता है या किसी भी लिक्विड से, थिनर वगैरह से साफ़ करना होता है। पर थिनर से गाइस इतना अच्छे से क्लीन नहीं हो पाता है, तो बारीक ब्लेड से हल्का से करना है, ठीक है ना। जितना भी इस पे से कार्बन वगैरह होगा वो साफ़ हो जाएगा। और नीचे जहाँ पे ये लगा हुआ है वहाँ से भी साफ़ करना है, हम दिखाता हूँ कैसे, ठीक है। यहाँ पे इसको हल्का सा ऊपर करके हल्के हाथ से, ऐसा नहीं है कि आपको बिल्कुल पूरी जी जान से घिसट देना है और पिन भी टूट, ऐसा नहीं है, हल्के हाथ से काम करना सीखो तरीके से, ठीक है ना। तो फिर इसको हम अदम वहीं पे सेम टू बिल्कुल फिक्स कर देंगे, ठीक है ना गाइस, बिल्कुल आराम से, जैसे मैं आपका बिल्कुल दिखाना चाहता हूँ पास में ला के देखिए इसमें कुछ कटिंग बनी हुई है, कटिंग अंदर की तरफ, ये जो लाइन काले वाली लाइन खींची है अभी दिखाएंगे हम आपको बिल्कुल पास से। देखिए इसको फीते को बिल्कुल जो एल वी डी एस का फित्ता है, ये एक तो केबल होता है, ये फित्ता है, पत्ता, एक तरह का पत्ता टाइप, तो इसको आराम से लगाएंगे इसमें, ठीक है ना। इसको बिल्कुल बढ़िया तरीके से सेट बिठाएंगे, दोनों तरफ से बराबर होना चाहिए, ऐसा नहीं एक तरफ से ऊंचा एक तरफ से नीचा, इसमें शॉर्ट सर्किट बन। देखिए गाइस अब बिल्कुल बराबर है, ठीक है ना। तो ये जो ब्लैक लाइन देख रहे हैं ये इसके अंदर आनी चाहिए, हल्की से अंदर, ये बाहर ना दिखे। ये जो आप देख रहे हैं इसके अंदर आना चाहिए। जैसे हम इसे कर देंगे लॉक तो ये लॉक हो जाएगा, ठीक है, फिक्स हो गया। अब एक तरफ से हमारा फिक्स है, अब दूसरी तरफ चलते हैं। दूसरी तरफ भी इसको ऐसे ही ये जो काली पट्टी से पीछे से उठा के इसे खोल लेना है आराम से, ठीक है। अब मैं थोड़ा सा कैमरे को बिल्कुल पास ला के दिखाता हूँ, देखिए गाइस अब, ठीक है। इसके आसपास जो भी है जो गाइस थोड़ा बहुत मॉइस्चराइजर हो उसे अच्छे से साफ़ करेंगे, हो जाता है, इस वजह से ये ज़्यादा प्रॉब्लम आती है। तो सब पहली कंडीशन में यही चेक करते हैं गाइस। हमें गाइस हमने जैसे फीता ऊपर किया, हमें एक छोटा सा फॉल्ट नज़र आ रहा है। यहाँ पे फीते पे देख रहे हैं एक तरफ काला डॉट नज़र आ रहा है, यानी कि एक प्रिंट पर ज़्यादा कार्बन जमा हुआ है, जिसकी वजह से हमारा ग्राफिक या करंट वहाँ से ब्रेक होगा, उसकी वजह से भी ना स्क्रीन आने की प्रॉब्लम बन सकती है। तो प्रॉब्लम देखेंगे अभी यही है या कुछ और है। तो सबसे पहले देखिए हम आपको दिखाता हूँ बिल्कुल पास ला के कैमरा। देखिए ये जो काला काला देख रहे हैं, ये वाला दिख रहा होगा आपको साफ साफ काला काला जो दिख रहा है, ये ब्लैक ब्लैक सा, तो ये आपका मेन जो मदरबोर्ड है उसके पिन पे भी हो रहा होगा सौ परसेंट। देखिए जाए थोड़ा फोकस कीजिए यहाँ पे, ये जाओ इस पर तो गाइस इसको भी साफ़ करेंगे और वो एल वी डी एस केबल जो पत्ता है मान ली यानी ये वाला, इस पे से भी ये कार्बन साफ़ करेंगे, क्योंकि जब हमारा एक भी प्रिंट में प्रॉब्लम आ जाए किसी वजह से वोल्टेज ना जाने में, और वही हमारा मेन हो हमारे कलर वगैरह का या ग्राफिक का या वोल्टेज का या बारह वोल्ट का, तो उसी की वजह से हमारे क्या हो जाता है वहाँ पे तक हमारी स्क्रीन नहीं जा पाती है, backlight आती रहती है। जबकि इसमें backlight आ रही है, इसमें स्क्रीन नहीं आ रही। तो ऐसे ही पत्ते को अच्छे से साफ़ करेंगे। अगर साफ़ करके प्रिंट बिल्कुल सही सलामत है तो आप पत्ते को लगा दीजिए इसको। अगर आपका प्रिंट जो है ये सही सलामत नहीं है, कट चुका है या गल चुका है पूर्ण रूप से, तो आप ये एल वी डी एस पत्ता फीता जो होता है ये चेंज कर सकते हो। कहाँ मिलेगा आपको? इलेक्ट्रॉनिक शॉप पे LED TV वाले के यहाँ मिल जाएगा, सौ से डेढ़ सौ रुपये का आसानी से, कोई दिक्कत नहीं है। तो वैसे हम इसे बिल्कुल अच्छे से सेट बिठाने की कोशिश करते हैं, हमने बिठा दिया है, ठीक है, देख सकते हो बिल्कुल प्रॉपर फिक्स, क्योंकि हमें लगा इसकी पिन नहीं गल रही थी, ठीक है। उसके बाद में सेकंड में क्या करना है, एक दातुन वाला जो ब्रुश होता है गाइस, ब्रश जो होता है, ठीक है, उसको यहाँ पे छोटी छोटी आईसी पे अच्छे से फेरना है, पहले सूखा, फिर उसके बाद में हल्का सा क्लीनर जो होता है थिनर वाला, उससे साफ़ करना है अच्छा सा। क्यों ऐसा हो जाता है थोड़ी बहुत मॉइस्चराइजर या गंदगी जम जाती है इनकी पिनों पे, वो शॉर्ट सर्किट बनाता है, उसकी वजह से प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है ना। इतना करने के बाद काफ़ी हद तक हमारी प्रॉब्लम सॉल्व हो जाती है गाइस। फिर भी नहीं होता तो D C F D C I C change करनी होती है पैनल की, वो बाद में बता देंगे अगर पहले ये प्रॉब्लम से सॉल्व नहीं होता है। तो ऐसे मेरे पास क्लीनर हल्की हल्की सी इसमें स्प्रे करिए, बहुत ही हल्की सी नाजुक सी, ठीक है। उसके बाद में आपको इसको ब्रश से अच्छे से साफ़ कर देना है इसके आसपास का एरिया जो इसमें ये पैनल का जो लगा हुआ है एल वी डी एस का, ठीक है, इसका आसपास का। इतना करने के बाद थोड़ी सी देर छोड़ दीजिए, सूख जाएगा अपने आप, मशीन मारने की ज़रूरत नहीं है, थोड़ी सी देर में ये थिनर, ठीक है। अब गाइस थोड़ा सा एक बार टेस्टिंग की बात करते हैं। इतना काम करने के बाद हमें टेस्ट करना है ये। तो गाइस पावर कॉर्ड लेते हैं और अब हम ज़रा इसको टेस्ट कर लेते हैं, ठीक है। पावर कॉर्ड लगाते हैं। देखिए गाइस ये जो मदरबोर्ड है ये smart led का है, इसमें सब कुछ एक ही सेट में है, एस एम पी एस वगैरह और आपका लैन केबल वगैरह सब कुछ सेट है एक उसमें ही। तो कंबाइन बोर्ड है, तो हमने मेन बोर्ड इसमें मेन लाइन दी, ठीक है। अब इसे ऑन करके देखते हैं इसमें लोगो वगैरह यानी कि सेट ऑन हुआ या नहीं, फिर आगे काम करेंगे कुछ और, अगर ये नहीं होता तो यहाँ तक तो हमारा क्लियर कर दिया हमने, तो ठीक है आगे चलते हैं। सेट ऑन के देखिए गाइस वी यू इसमें आया, smart आ चुका है, आपके सामने स्क्रीन चल चुकी है बढ़िया तरीके से, बेहतरीन तरीके देखिए गाइस आ चुकी है। तो ठीक है गाइस हमारी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो गया। अब गाइस में जो भी इसका वो आएगा नो सिग्नल वगैरह का, यानी कि हमने इसमें कोई सिग्नल प्रोवाइड नहीं किया अभी, ना इसमें दिया, देखिए वीक सिग्नल नो सिग्नल आ रहा है। तो इसमें ऑडियो वीडियो की लीड लगा के देखते हैं, पिक्चर वगैरह में कुछ प्रॉब्लम तो नहीं है, देखेंगे। वीक सिग्नल और नो सिग्नल आ रहे हैं क्योंकि इसमें भी कोई हमने कुछ भी इसमें डिवाइस सोर्स नहीं लगाया हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पे ऑडियो वीडियो की लीड लगाते हैं हम, अब ज़रा फिर इसको कम्प्लीटली चेक करके देखते हैं।
तो यहाँ पे ऑडियो वीडियो के लिए लगाते हैं, ऑडियो वीडियो के लिए दिया गया है इसमें एक कोने में साइड में, तो ऑडियो की लगाई मैंने एक वीडियो, एक छोड़ देता हूँ मैं, ऐसे ही कोई दिक्कत नहीं है। देखते हैं पैनल की तरफ फ्रंट चल के कि इसमें तस्वीर वगैरह मतलब पिक्चर आई नहीं। देखिएगा इस बढ़िया तरीके से पिक्चर आ चुकी है, इसमें ग्राफिक वगैरह भी सब कंप्लीट बनने हैं, पिक्चर क्वालिटी अच्छी आ रही है। तो आई होप आपको दोस्तों वीडियो अच्छी लगे तो लाइक कर देना, अपने दोस्तों शेयर कर देना। हमने काफ़ी मेहनत की इसको वीडियो को बनाने में, कुछ प्रॉब्लम होती है आपके सामने ही शेयर करते हैं। कस्टमर हमारे पास ऐसे लेकर हमने ठीक कर दी, जो भी है आपके सामने किया। तो दोस्तों वीडियो करना जरूर लाइक, और जो कुछ प्रॉब्लम तो कमेंट बॉक्स में जरूर बताना। आज के लिए इतना ही दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए इतना ही दोस्तों। जय हिंद, वंदे मातरम, जय श्री राम दोस्तों।